दोस्तों ये है Leica camera और ये जो कैमराज है अपने कलर साइंस के लिए जाने जाते हैं। इनसे जो आउटपुट आता है एकदम कमाल का होता है। और ये है छोटा सा camera, ये एक्चुअली एक action camera है और ये Co-engineered विथ Leica है। ये है Insta360 Ace Pro और इसकी यूनिक चीज़ ये है कि इसका जो डिस्प्ले है बैक साइड पर, इसे आप इस प्रकार से एंगल में प्लेस कर सकते हैं। सेल्फी वीडियो शूट करने के लिए ये बहुत ही बढ़िया है और ख़ास करके अगर आपको लो एंगल शॉट्स शूट करना है तो उसके लिए भी ये अमेजिंग है। देखते रहिए। तो ये है Insta360 Ace Pro का box pack, Co-engineered with Leica। और ये जो बॉक्स है इसके अंदर ये है action camera और ये है कुछ बुकलेट्स, टाइप सी केबल, ये एडेसिव माउंट दिया हुआ है सिंगल यूज़, ये है क्विक रिलीज अटैचमेंट और ये है कुछ स्टिकर्स। मेरे पास ये दो और एक्सेसरीज है, अगर आप चाहें तो इन्हें अलग से खरीद सकते हैं। एक तो है ये क्विक रिलीज माउंट, ये देखिए ये है क्विक रिलीज प्लेट, ये है लॉक स्लाइडर और यहाँ पर एज वेल एज यहाँ पर बटन है। इसे प्रेस करके ये जो पार्ट है ये देखिए ये निकल जाता है। इसे आप एज अ ट्राइपॉड स्टैंड की तरह भी यूज़ कर सकते हैं, प्लस ये स्पेसिफिक एंगल के साथ में भी आता है। एंड ऑफकोर्स आप इसे एज अ सेल्फी स्टिक की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। तो बॉक्स में ये है यूसेज कार्ड और ये है मल्टी माउंट। यहाँ पर आपको camera अटैच करना है और इसे आप नॉर्मल हैंडल की तरह यूज़ कर सकते हैं। बॉक्स में ये स्क्रू माउंट और हैंड स्ट्रैप भी दिया हुआ है। ये जो camera है आप इसके ऊपर काफ़ी आसानी से अटैच कर पाएंगे और यहाँ पर ये लॉक बटन दिया हुआ है। इसे अगर आप लॉक करेंगे तो ये जो camera है सिक्योर हो जाएगा, इतनी आसानी से निकलने वाला नहीं है। ये जो हैंडल है इसके ऊपर यहाँ पर तीन नॉब्स दिया हुआ है जिससे आप इसे एक्सटेंड कर पाएंगे। ये देखिए मैं इसे एक्सटेंड करता हूँ, अब ये पूरी तरीके से एक्सटेंड हो गया है। टॉप डाउन शॉट या फिर जो बॉटम शॉट्स है उसके लिए ये जो एक्सेसरी है बहुत ही बढ़िया है। तो अगर आपको वाइड एंगल शॉट्स शूट करना है तो ये ऑप्शन ठीक है, लेकिन अगर आपको वर्टिकल शॉट शूट करना है तो यहाँ पर आप इसे लूज़ कर सकते हैं और इस प्रकार से वर्टिकल शॉट्स जो कि इंस्टाग्राम रील के लिए या फिर अगर आप यूट्यूब शॉर्ट्स बनाना चाहते हैं उसके लिए ये जो ऑप्शन है बहुत ही बढ़िया है। तो यहाँ पे देखिए जो ऑप्शन है इससे आप जो शूटिंग मोड्स है उसे चेंज कर सकते हैं। मैंने फ़िलहाल फोर के या ट्वेंटी फोर पे रखा हुआ है, वैसे आप एट के में वीडियोस शूट कर सकते हैं। फ़िलहाल मैं twenty four frames per second four K में शूट करने वाला हूँ। और यहीं पर आपको स्टेबलाइजेशन का भी ऑप्शन मिल जाएगा, हाई है, स्टैंडर्ड है और लो है। मैंने स्टैंडर्ड पे रखा हुआ है और यहाँ पर ये जूम ऑप्शन दिया हुआ है, ये देखिए किस प्रकार से ये जूम इन कर रहा है। तो यहाँ पर अब मैं ये फोर के वीडियो रिकॉर्ड करने वाला हूँ और ये एच डी आर मोड में है। और एच डी आर मोड काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है क्योंकि ये देखिए ऐसे लाइटिंग कंडीशन में आपको काफ़ी बढ़िया आउटपुट मिल जाता है, आपको ज़्यादा फुटेज के ऊपर ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर मैं चल के रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ये देखिए स्टेबिलिटी इसकी बहुत ही बढ़िया है। इनफैक्ट ये जो action camera है इस प्रकार के शॉर्ट्स के लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। अब ये जो action camera है खास करके वीलॉगिंग के लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। जैसे कि मैंने कहा इसका जो स्क्रीन है ये इस प्रकार से टिल्ट हो जाता है और ये देखिए इस प्रकार से मैं मेरा जो सेल्फी है वो शूट कर सकता हूँ। मैं इसे ऑन करता हूँ। अब ये मेरा सेल्फी रिकॉर्ड कर रहा है। जो मौसम है यहाँ पर ये काफ़ी अलग टाइप का है। ये देखिए जो क्लाउड्स है ये भी काफ़ी बढ़िया तरीके से कैप्चर कर रहा है। और ये जो एच डी आर मोड है खास करके काम में तभी आता है जब आप मान लीजिए इस प्रकार के वीडियोस बना रहे हैं जहाँ पर आप सडनली एक सिचुएशन से दूसरे सिचुएशंस में आते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं कार के अंदर आ गया हूँ। अब यहाँ पे देखिए जो एनवायरनमेंट है ये सडनली चेंज हो चुका है, लेकिन क्योंकि ये एच डी आर में वीडियो शूट कर रहा है तो जो क्वालिटी है काफ़ी बढ़िया आने वाली है। आपको ज़्यादा जो एक्सपोजर वैल्यू है उसे चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। देखिए काफ़ी अमेजिंग रिजल्ट्स यहाँ पर मिल रहा है इस लाइटिंग कंडीशन में। जब आप वीडियो रिकॉर्ड करते हैं तो ऊपर से नीचे स्वाइप करेंगे, यहाँ पर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग ऑप्शन है, वो है ऑडियो सेटिंग्स। फिलहाल जो विंड रिडक्शन ऑप्शन है उसमें मैंने सेट किया हुआ है। डायरेक्शनल फोकस भी आप यूज़ कर सकते हैं, मतलब कि इसका जो फ्रंट माइक्रोफोन है वो यूज़ होने वाला है। और स्टीरियो मोड में आपको स्टीरियो रिकॉर्डिंग मिलने वाली है। डायरेक्शनल फोकस टेस्ट करते हैं। तो जो डायरेक्शनल फोकस है अब ये काफ़ी बढ़िया तरीके से काम करेगा, क्योंकि जो फ्रंट माइक्रोफोन है वो मेरी आवाज़ को पकड़ने वाला है, ज़्यादा प्रेफरेंस देने वाला है। तो वीलॉगिंग के लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। इसका जो इंटरनल माइक्रोफोन है इसकी क्वालिटी आपको कैसे लगी कमेंट्स करके मुझे ज़रूर बताइए। एक और बहुत ही इंटरेस्टिंग फीचर, जब आप रिकॉर्डिंग शुरू करते हैं तो ये देखिए यहाँ पर आपको पॉज का ऑप्शन मिलता है। ज़्यादा करके जो एक्शन कैमराज है उनमें आपको ये ऑप्शन नहीं मिलता है, लेकिन यहाँ पर देखिए मैं इसे पॉज कर सकता हूँ एंड मुझे अगर अगला शॉट लेना है तो यहाँ पर फिर से प्रेस करके कंटिन्यू कर सकता हूँ। इंस्टेड ऑफ मल्टीपल वीडियोस बनाना ये एक बेहतर ऑप्शन है। अब ये जो Insta360 Ace Pro camera है इसका मैं कंपैरिजन करने वाला हूँ इस DJI Action 4 के साथ में। ये दोनों कैमराज मेरे पास है और ये एक तरह से ब्रीफ कंपैरिजन होगा। पहले डे लाइट शॉट चेक करेंगे, उसके बाद में हम नाइट शॉट्स चेक करेंगे। तो मेरे पास ये साइड बाय साइड दोनों कैमराज है, DJI Action 4 और ये Insta360 Ace Pro का camera है। और मैंने रिकॉर्डिंग शुरू कर दिया है और यहाँ पे देखिए मैं सब्जेक्ट को फॉलो करने वाला हूँ। इससे आपको एक तो स्टेबिलिटी के बारे में आइडिया मिल जाएगा, प्लस जो कलर्स है ये रिप्रोड्यूस कर रहा है उसके बारे में आइडिया मिल जाएगा। और मैं बात भी कर रहा हूँ तो दोनों action camera जो मेरी आवाज़ रिकॉर्ड कर रहे हैं उनकी ऑडियो क्वालिटी कैसी है उसके बारे में जानकारी भी आपको मिल जाएगी। ये है सेल्फी शॉट, मैं दोनों ही जो action camera है इससे शूट कर रहा हूँ। इससे आपको अच्छा आइडिया मिल जाएगा कि लाइटिंग कंडीशन में आपका जो फेस है ये किस तरीके से ये प्रोसेस करता है, जो स्किन टोन्स है वो कैसा है। ये जो हैंडल है इसे आप एक तरह से सेल्फी के लिए भी काफ़ी बढ़िया तरीके से यूज़ कर सकते हैं। वैसे ये जो action camera है इसमें ऑलरेडी वाइड एंगल लेंस दिया हुआ है, काफ़ी वाइड है, आप हाथों में पकड़ के भी इसे इस प्रकार से हैंडल कर सकते हैं। लेकिन ये जो स्टिक है इसे यूज़ करके आपको ज़्यादा वाइड एंगल ऑप्शन मिल जाता है। देखिए जो एक्शन कैमराज होते हैं आमतौर पे जो आउटडोर कंडीशंस है, मतलब कि अच्छा लाइटिंग कंडीशन होगा वहाँ पर आपको अच्छा रिजल्ट्स देने वाले हैं। लेकिन अगर आपको एक्चुअली में टेस्ट करना है कि ये जो action camera है इसकी क्वालिटी कैसी है, तो सबसे बेस्ट तरीका है नाइट शॉट्स चेक करने का।
तो चलिए नाइट शॉट्स चेक करते हैं, उससे हमें अच्छा आइडिया मिल जाएगा कि ये जो action camera है ये लो लाइट में कैसा परफॉर्म करता है। और अगर लो लाइट में ये काफ़ी बढ़िया तरीके से परफॉर्म करता है तो नेचुरली डे लाइट में भी ये काफ़ी बढ़िया तरीके से परफॉर्म करने वाला है।
ये जो वीडियो है मैं लो लाइट में शूट कर रहा हूँ इन दोनों एक्शन कैमरास यूज़ करके। यहाँ पर डेफिनेटली इंस्टा का जो आउटपुट है ये काफ़ी बेहतर है।
यहाँ पे देखिए फेस प्रायोरिटी का ऑप्शन दिया हुआ है जिसे मैंने एनेबल रखा हुआ है। और इसका फ़ायदा क्या है, जब आप वीडियो शूट करते हैं तो ये देखिए जो फेस ट्रैकिंग है ये एनेबल हो गया है और जो सब्जेक्ट है उसका फेस ये जो action camera है वो ट्रैक कर रहा है। और जब सब्जेक्ट फ्रेम में फिर से आ जाता है उसका जो फेस है वो विजिबल होता है, तो ये देखिए ट्रैकिंग है ये फिर से शुरू हो चुका है। यहाँ पे देखिए आपको एक्शन अल्ट्रा, ये बेसिकली अल्ट्रा वाइड मोड है और डी वाप का ऑप्शन है, प्लस ये है होराइजन लॉक जो कि एक बहुत ही स्टेबल ऑप्शन आपको देता है। मैं ज़्यादा करके ये जो डी वाप ऑप्शन है इसे यूज़ करता हूँ। वी लॉगिंग के लिए ये बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। एक और बहुत ही important feature A I highlight assistant, इसे आप ऑन रखिए। ये बेसिकली आपका जो काम है बहुत ही आसान बनाता है। मतलब कि जो भी वीडियोस आप शूट करते हैं, फॉर एग्जांपल ये जो लॉन्ग वीडियो मैंने शूट किया हुआ है, अगर मैं इसे प्ले करूँ तो ये काफ़ी बड़ा है एक्चुअली, एंड जो ai हाईलाइट है ऑटोमेटिकली इनमें से कुछ सीन को हाईलाइट करने वाला है। अगर आपको मैनुअली कोई चीज़ को हाईलाइट करना है तो वो भी आप कर सकते हैं। ये देखिए, ये है मार्क हाईलाइट का ऑप्शन और यहाँ से आप स्पेसिफिक चीज़ों को हाईलाइट कर सकते हैं या फिर उन्हें रिमूव कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये देखिए, ये मैं यहाँ पर एक और ऑप्शन को मैंने हाईलाइट किया हुआ है एंड ये ऑप्शन को हाईलाइट किया हुआ है, प्लस ये ऑप्शन को हाईलाइट किया हुआ है। अब मैं ओके करता हूँ और ये देखिए यहाँ पर इसने जो हाईलाइट ऑप्शंस है वो दिखा रहा है। अगर मैं इसके बाहर जाऊँ और ये जो चार सीन्स को जो मैंने हाईलाइट किया हुआ है उसे मैं प्ले करूँ तो ये डायरेक्टली मुझे वही सेम चीज़ इस लंबे से वीडियो में प्ले करके दिखाने वाला है। इससे आपका जो एडिटिंग प्रोसेस है ये काफ़ी हद तक कम हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए फ़ोटो मोड है, एच डी आर, ये है इंटरवल रिकॉर्डिंग। जो मेन ऑप्शंस है मैं ज़्यादा करके जो यूज़ करता हूँ, एक तो है वीडियो और ये है प्योर वीडियो जो कि लो लाइट कंडीशंस के लिए एकदम परफेक्ट है। आपको कुछ करना नहीं है, इसे एनेबल कीजिए और रिकॉर्डिंग शुरू कर दीजिए। आपको अमेजिंग रिजल्ट्स इसके साथ में मिलने वाला है लो लाइट कंडीशंस में। ये देखिए, ये मैंने इसी प्योर वीडियो मोड में शूट किया हुआ है। तो लो लाइट कंडीशंस के लिए ये जो action camera है एकदम सुपर्ब लेवल का है। एंड ऑफ कोर्स यहाँ पर star lapse, slow motion, loop recording, time lapse,
टाइम शिफ्ट और ये फ्री फ्रेम का भी ऑप्शन दिया हुआ है, जो कि बेसिकली दोनों फॉर्मेट में wide angle as well as vertical format में रिकॉर्डिंग करता है। तो ये सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं। Insta360 का जो एप्लीकेशन है उसे आपको इंस्टॉल करना है और यहाँ से आप बहुत सारी चीज़ें, अमेजिंग चीज़ें बड़ी आसानी से क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि ये देखिए यहाँ पर स्काई स्वैप का ऑप्शन दिया हुआ है, फ्लाई लैप्स का ऑप्शन है, होराइजन फ्लिप का ऑप्शन है। लेकिन जो सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ है जो कि आज के तारीख में काफ़ी ट्रेंडिंग है वो है ai वार्प। और ये जो फीचर है ये मैं यूज़ करने वाला हूँ। तो इसके लिए बहुत ही आसान है, मैं एक वीडियो को सेलेक्ट करने वाला हूँ। तो मैं ये वीडियो सेलेक्ट करता हूँ और उसके बाद में ये देखिए ये है वो वीडियो। अब ai इफ़ेक्ट्स मैं इसमें यूज़ करने वाला हूँ। मैं थोड़ा सा इसमें चेंजेस करता हूँ ताकि ये यहाँ तक इफ़ेक्ट आए। नेक्स्ट का जो ऑप्शन है इसे सेलेक्ट करते हैं और यहाँ पर मुझे ये ऑप्शन मिल रहा है। मुझे साइबर पंक, स्पेस, रेट्रो, ये सारे जो ऑप्शंस अवेलेबल हैं इनमें से मैं कोई भी एक सेलेक्ट कर सकता हूँ। आई थिंक साइबर पंक इसके लिए काफ़ी बढ़िया रहेगा। तो मैं मेक ai वीडियो का ऑप्शन मैंने सेलेक्ट कर दिया है। अब ये क्या करता है कि जो फुटेज है उसे क्लाउड पर अपलोड करता है और प्रोसेसिंग होने के बाद आप जो फुटेज है उसे डाउनलोड कर पाएंगे। वो बेसिकली ai फुटेज होगा। जो मेन फुटेज है वो ऑलरेडी आपके इस कैमरे में है और अगर आप चाहें तो फ़ोन में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। लेकिन दोनों को बाद में मर्ज करके आपको एक अमेजिंग ai इफेक्ट वाला वीडियो मिल जाएगा। तो इसके लिए थोड़ा सा समय लगता है। मैं ये जो प्रोसेस है करने के बाद आपको बताता हूँ। देखिए यहाँ पर ये जो फुटेज है ये अपलोड हो चुका है और फ़िलहाल ये क्यू में है। अगेन समय लगने वाला है। प्रोसेसिंग शुरू हो चुका है, चार मिनट के आसपास लगने वाले हैं। अब ये देखिए प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। मैं इस पर टैप करता हूँ और ये जो ai है प्लस जो वीडियो है उसे मर्ज करने वाला है। और ध्यान से देखिए क्या अमेजिंग फुटेज इसने क्रिएट करके दिया हुआ है। ये देखिए कमाल का फुटेज है। ये है ai का कमाल। और ये जो Insta360 एप्लीकेशन है इसने बड़ी आसानी से ये क्रिएट करके दे दिया है। अगर आप ये प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं, लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।